Life insurance की गारंटी, FD की गारंटी या फिर Mutual Fund, कौन सा इन्वेस्टमेंट है सही आपके लिए अगर आप middle class के हो। सो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं अपने बनाए हुए कैलकुलेटर के साथ, ताकि आप क्लियरली समझ सकें कि पूरे जीवन में आपको क्या चाहिए, आपके इन्वेस्टमेंट से क्या उम्मीद करते हैं और कैसे चुनें आप कि कौन सा इन्वेस्टमेंट आपके लिए सही होगा और कौन सा होगा गलत। आपकी यूसेज के ऊपर जो भी उपयोगिता है इन्वेस्टमेंट्स की, उसको ध्यान में रखते हुए आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, इस वीडियो के अंत तक आपको क्लैरिटी आ जाएगी। सो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Hi, I am Viplav Majumdar, founder of Planyourworld training academy private limited. सत्रह सालों के एक्सपीरियंस के साथ मैंने इस प्लेटफॉर्म को शुरू किया ताकि आप अपने एडवाइजर खुद बन सकें। आप अगर अपने एडवाइजर बनना चाहें मेरे साथ, सो आपका पैसा कोई और मैनेज करेगा तो वो सिर्फ स्कीम ही बेचेगा, लेकिन आपके लिए क्या सही है और क्या गलत, ये निर्णय आप ज़्यादा बेहतर ले सकते हैं दूसरों के मुकाबले, और आपको कोई टारगेट नहीं होता, तो इसलिए एक इंसान अपना इन्वेस्टमेंट सबसे अच्छे तरह से खुद ही संभाल सकता है। आप पढ़ सकते हैं मेरे साथ MONEY IQ CLASS में, या फिर उसका recorded वर्जन ले सकते हैं, दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर Planyourworld.com website से आप इसको ले सकते हैं। सो, जब हम लोग बात करते हैं कि हमको अपने जीवन में FD में जाना है क्योंकि एक गारंटी है FD में, हमको insurance में जाना है क्योंकि भारत सरकार की बड़ी कंपनी है जिसके अंदर में आपके पैसे सुरक्षित हो जाते हैं, और यहाँ पे एक Mutual Fund का रिस्क है अपने आप में। सो गारंटी और रिस्क में से हम किसको चुने, आपके सामने बहुत बड़ी गारंटी आ जाती है और एक बहुत बड़ा रिस्क आ जाता है। दोनों चीज़ों को आपस में कैसे चुना जाए, आखिर कंपेयर करने का कोई रूल है? सो स्टैंडर्ड की अगर बात करूं as a CFP certified financial planner के तौर पे अगर मैं बोलूं तो क्या मैं एप्पल को ऑरेंज के साथ कंपेयर कर सकता हूं? So can I compare orange with an apple? ये पॉसिबल नहीं है। सो प्रॉब्लम क्या आती है कि जब आप किसी दो चीज़ों को अलग-अलग आप कंपेयर करते हैं तो किस बेसिस पे करें? यहां पे हम इसको कंपेयर करेंगे आपकी लाइफ में यूसेज के साथ। सो, आप एक कॉमन मैन के तौर पे अगर मैं आपको लूं और मान लेता हूं कि आपके जीवन में इन्वेस्टमेंट से ही आपका जीवन चलने वाला है, सो दो सोर्सेज आपके जीवन में है। आपने लाइफ स्टार्ट की, ये उम्र का ग्राफ है 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 एंड 90 प्लस। करियर आपने यहां से शुरू किया, ये इनकम का ग्राफ है आपका। सो, अगर मैं देखूं तो इनकम बढ़ती गई बढ़ती गई, सडनली यहां पे आकर के इनकम एकदम से नीचे आएगी और शायद यहां पे आकर के इनकम बंद हो जाएगी। ये हमारी लाइफ का एक ग्राफ है। बीच बीच में मैं इसको इस तरह से रख रहा हूं कि कुछ गैप्स भी आ सकते हैं करियर में।
सो, मुद्दा क्या है, ये पार्ट आपके जीवन में आपके पेरेंट्स ने पे कर दिया इसके लिए, सो माताजी पिताजी ने इसके पैसे दे दिए हमको जीवन में। अब इस पार्ट पे हम एक सैलरी अर्न कर रहे हैं, अच्छी सैलरी अर्न कर रहे हैं, अपनी लाइफ में खुश हैं। लेकिन जो यहाँ का पार्ट है, जो बाद का पार्ट है, नॉर्मली हम इसको भूल जाते हैं। दूसरा, हर महीने आप कुछ सेविंग करते हैं, तो जब सेव आप कर रहे हैं, इस सेविंग के साथ ही कुछ बातें इंपॉर्टेंट जो आपकी लाइफ में हैं, वो इवेंट्स आपको इस सेविंग से ही मैनेज करना है। क्यों? हर महीने की जो सेविंग उससे काम तो होगा नहीं। सो, आपके पास चाइल्ड की एजुकेशन है, सो हायर एजुकेशन की अगर मैं बात कर लूं, घर आपका, अच्छी कार, आपका रिटायरमेंट, ये सारी चीज़ों के पैसे आप करते हैं अपने सेविंग्स के मैनेजमेंट से। सो, जब इस सेविंग के मैनेजमेंट की बात आती है तो इसका मतलब ये पूरा पैसा जितना भी लगेगा आपके जीवन में, ये पैसे आपके इन्वेस्टमेंट के मैनेजमेंट से ही होने वाले हैं। सो, यहाँ पे जब मैं आपके मकसद को सामने रखता हूं तो वी कैन कंपेयर। तो आइए हम अपनी एक्सेल पे चलते हैं कि कैसे आपकी लाइफ में ये चलता है। सो, हम यहाँ पे बेस लेंगे किसी आपके गोल को, आपकी जिम्मेदारी को, जो भी आपकी लाइफ में जिम्मेदारियां हैं उसमें से एक चुन लेंगे। यहाँ पे हमने आपके सामने कुछ जिम्मेदारियों को ले लिया है। अब ये जिम्मेदारी है हमारे सामने सो हायर एजुकेशन की। सो, इस जिम्मेदारी के लिए अगर मैं देखूं तो मैंने मान लिया आपका बजट जो होना चाहिए वो लगभग 10 लाख रुपए आज का है। आज आप सोचते हैं कि मेरा बच्चा आज अगर पढ़ाई करने जाए तो कितना रुपए मुझे रखना पड़ेगा उसके लिए, या आज जिस कॉलेज को मैं टारगेट कर रहा हूं वहां पे कितने फीस देनी पड़ेगी। सो, हमने इस अमाउंट को 10 लाख रुपीस लिया। नाउ हमारे सामने अलग अलग इन्वेस्टमेंट है, Life Insurance की गारंटी है हमारे सामने, हमारे सामने FD की गारंटी है, हमारे सामने कमीशन है वाला Mutual Fund है, हमारे सामने डायरेक्ट Mutual Fund है बिना कमीशन वाला। सो, इन सबको अगर मैं कंपेयर करूं तो बेस एक है कि आपने सेव किया पैसा और इस सेविंग को इन्वेस्ट करके भविष्य में जो भी पैसे आएंगे मैच्योरिटी के, उस पैसे के साथ बच्चे का एजुकेशन की फीस जाने वाली है, राइट। सो ये बेस हमारे सामने क्लियर हो गया। तो हमने यहाँ पे किया है lump sum investment. So lump sum investment को हम कैसे मान रहे हैं, ये मेरी रिक्वायरमेंट है, तो 10 लाख रुपए की मेरी रिक्वायरमेंट है। सो हम क्या करेंगे, हम इसको चेक कर लेंगे। अभी हम Life Insurance पे चल रहे हैं तो मन में क्या आता है, आज पैसा डाल दो भविष्य में देखेंगे। सो 10 लाख रुपए हमने यहाँ पे मान लिया कि एक मुश्त आपके पास पैसा है, भाई कॉलेज की फीस है, रख लेते हैं। अब दूसरा पॉइंट आया FD. सो Life Insurance हो गया, FD हो गया। सो क्या हुआ, हमने 20 साल का टाइम लिया, इसको हम ईयरली कर लेते हैं। सो ईयरली रिटर्न के ऊपर हमें कितना रुपया लगेगा वो देख लेते हैं।
सो, हमारे पास ये एनुअल रेट है पाँच परसेंट का, क्योंकि Life Insurance की बात करूं तो गारंटी वर्ड क्या है? गारंटी वर्ड ये बोलता है आपको हम फिक्स्ड रिटर्न देंगे एक साल के लिए, अगले साल का रिटर्न फिक्स नहीं है, अगले साल का रिटर्न जो उनको फायदा होगा उस पैसे से मिलेगा आपको, इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। गारंटीड प्रोडक्ट क्या होता है? FD भी आप खरीदते हो पांच साल के लिए, अगर सात परसेंट FD चल रहा है तो पांच साल के लिए सेवन परसेंट मिलेगा। लेकिन जब Life Insurance की बात करें तो वो आपसे कैसी बात करते हैं? गारंटीड बोनस। गारंटीड बोनस है क्या? वो बारह परसेंट कमाएंगे, आपको चार पकड़ा देंगे, आपको पांच परसेंट पकड़ा देंगे, और आपको समझ में ना आए इसके लिए बोल देंगे चालीस रुपए पर हजार दे रहे हैं। सो है तो वो चार परसेंट। अब मुद्दा क्या है इसके अंदर, आप अगर इसको सोचें कि ओवरऑल जब आप ईयरली रिटर्न पे जा रहे हैं, बोनस ये आपको गारंटीड लॉस के साथ देते हैं जो आपको मिल रहा है। कैसे? पांच परसेंट का लिया तो छब्बीस लाख तिरपन हजार रुपए हो रहे हैं। सो हमने देख लिया, हमने एक कंपैरिजन ले लिया, टैक्स फ्री है। अब मैं सात परसेंट की FD पे चला जाता हूं, तो अगर सेवन परसेंट की FD है तो आपको मिलते हैं अड़तीस लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड। लेकिन एक बात यहां पे छूट गई टैक्स की। आप अगर थर्टी परसेंट के ब्रैकेट में है, दस लाख की रकम है, सो आपकी वाइफ अगर थर्टी परसेंट में नहीं है, सो ऑब्वियसली ये पैसा आपका ही है। इसका मतलब आपकी वाइफ वर्किंग नहीं है और टेन लाख रुपीज आपके पास में अपना है। सो यहां पे भी हमें जो इंटरेस्ट रेट लेना चाहिए it should be four point nine percent, because इसके ऊपर आप टैक्स पे करेंगे। सो हमने फोर पॉइंट नाइन ले लिया। क्या हुआ, जब मैं गारंटी की बात कर रहा हूं तो again this comes to twenty six lakhs three thousand. So ये अमाउंट हमें मिलेगा जब आप अपने बच्चे की फीस देना चाहेंगे। अब हम इसको कंपेयर करते हैं कमीशन वाले Mutual Fund के साथ, तो हमने ले लिया बीस साल का टेन्योर है तो बारह परसेंट का रिटर्न हमने ले लिया कि आप इंडेक्स फंड में डाल देंगे या फिर आप इसको लार्ज कैप में यूज करेंगे तो बारह परसेंट। अब ये कितना बना, ninety six lakhs forty six thousand two hundred and ninety three. So पहले हम इसको कंपेयर कर लेते हैं बिना कमीशन वाले, फिर हम रिस्क की बात करेंगे और अपने गोल की। अब चौथा हमारे पास आया बिना कमीशन वाला Mutual Fund, जहां पे हमने सवा तेरह परसेंट लिया, बिकॉज जैसे ही आप एजेंट के पास जाते हैं वो वो फंड चुनते हैं जिसमें सबसे ज्यादा कमीशन उनको मिले। सो वो कमीशन ऑब्वियसली आप ही के रिटर्न में से कट के जाता है। तो यहां पे मिल रहा है एक करोड़ बीस लाख रुपए लगभग लगभग वैल्यू हो जाएगी। अब आपके मन में एक पॉइंट आया, भाई यहां पे बहुत गारंटी मिल रही है, बड़ी गारंटी मिल रही है। अब दूसरी तरफ एक रिस्क है बीस साल का। तो जब लंबे समय की बात करूं तो Mutual Fund में अगर आप सात साल दस साल के लिए पैसा रख रहे हैं तो सुरक्षित हो जाता है। दस साल के लिए पैसा रख रहे हैं तो FD से ज्यादा का रिटर्न मिलना लगभग लगभग तय हो जाता है, 99.99%। ये बात आप इतिहास में अगर चेक करेंगे तो आपको नजर आ जाएगी कि जिसने भी सात दस साल रखा है पैसा उसको सेवन परसेंट का रिटर्न मिल गया है।
अब मुद्दा क्या है? मुद्दा यह है कि हमको अपने बच्चे को पढ़ाई करानी है। हम कैसे चेक करें भाई यहां पे रिस्क है, यहां पे रिस्क नहीं है। सो, जब मैं इसको रिस्क फ्री बनाना चाहता हूं तो रिस्क मैं किस चीज का ले रहा हूं, गारंटी मुझे किस बात की चाहिए, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। गारंटी हमको सिर्फ एक बात की चाहिए और वो बात है कि बच्चे की एजुकेशन के पैसे हो पाए। क्या क्या जाएगा आपकी सेविंग्स में से? आपकी सेविंग्स में से एक हिस्सा जाएगा आपके बच्चे की एजुकेशन पे, एक हिस्सा जाएगा बच्चे की प्रोफेशनल डिग्री पे, दूसरा हिस्सा जाएगा उसके मास्टर्स पे और उनकी शादी पे। अब अगला हिस्सा जो आपकी सेविंग में है that is for your retirement, वो भी बहुत बड़ा पैसा चाहिए होता है। हमें Safety क्या चाहिए? हमें Safety इस बात की चाहिए कि मैं जीवन में ये सारे काम कर पाऊं अपने पैसे से। अब आप देखें कि आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप क्या सोचते हो, मुझे पैसा बढ़ करके मिले। सो, जब मैं कंपैरिजन कर रहा हूं तो पहली बात तो जब मैं गारंटीड वर्ड ढूंढता हूं तो गारंटी किस बात की चाहिए? हमें गारंटी चाहिए कि ये काम हो पाएगा। सो, जैसे ही मैं हायर एजुकेशन की बात करता हूं, यहां पे इन्फ्लेशन कितना लेना है, आपको इन्फ्लेशन लेना है नाइन परसेंट से टेन परसेंट का। मैं यहां पे आपकी सुविधा के लिए नौ परसेंट का इन्फ्लेशन ले रहा हूं। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ, आज तो कॉलेज की फीस दस लाख रुपए है, अगर कॉलेज मुझसे आज फीस ले ले बहुत अच्छा है, नहीं ले रहा कॉलेज, और हमें भी नहीं पता तब तक उस कॉलेज का वैल्यू रहेगी नहीं रहेगी। लेकिन दस लाख रुपए अगर मैंने फीस को टारगेट किया है तो वैल्यू होगी उसकी छप्पन लाख रुपए। अब मैंने गारंटी मांगी थी Life Insurance की, आपने गारंटी मांगी थी ना रिटर्न की, आपने थोड़ी मांगा था कि बच्चे की एजुकेशन हो जाए। आपने गारंटी मांगी FD की 26 लाख रुपए, अगर मैं टैक्स हटा भी दूं और इसको वापस मैं सेवन परसेंट पे कर दूं कि टैक्स नहीं पड़ता, तब भी thirty eight lakh sixty nine thousand rupees हुए। जब आप इसको Mutual Fund पे देखते हैं तब आपके सामने आता है एक करोड़ बीस लाख रुपए मिल सकते हैं। बच्चा अगर बेहतर कॉलेज में जाना चाहे आप भेज सकते हैं। मुद्दा यह है कि जो आपके जीवन में पैसे हैं इसकी मैच्योरिटी से सारे काम होने हैं। अगर कोई व्यक्ति इस ऑप्शन पे गया है और दो कॉम्प्रोमाइजेज हैं यहां पे, या तो 20 साल बाद बोल दे बच्चे से साफ साफ कि भैया हमने गलत इन्वेस्टमेंट की है, हमारी गलती हो गई, अब तुम समझो तुम्हें क्या करना है। दूसरा, हम पहले से अपने इन्वेस्टमेंट्स को सही दिशा दे दें, अपना पैसा खुद मैनेज कर ले, क्योंकि आपका टारगेट थोड़ी था, आपका टारगेट था तो अलग बात है कि भाई मुझे तो अगले को insurance ही देना है, पूरी जिंदगी सेव करते चलना है ताकि वो insurance से उसका घर चल सके। मेरा बच्चा चाहे भले अपने आप स्ट्रगल करे, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपकी सोच ये है कि आपके बच्चे का हक है तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि गारंटी आपको किस बात की चाहिए। और लंबे समय में आप बात करें अगर Mutual Fund की, तो आपने पैसा बिजनेस में लगाया हुआ है। लोग मुझसे पूछते हैं कमेंट करके कि Mutual Fund में पैसा लगाया, पूरा पैसा शून्य हो गया, तो इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाने वाला हूं, जल्दी ही अगली वीडियो इसके ऊपर बनेगी। लेकिन मुद्दा यह है कि गारंटी आपको क्या चाहिए, क्योंकि अगर आप लंबे समय की बात करें तो आपको इनसे ज़्यादा रिटर्न आराम से मिल जाएगा। सो अगर आपका टेन्योर सात साल से ऊपर का है तो आप डेफिनेटली इनमें इन्वेस्टमेंट करके आप रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि टेन्योर से रिलेशन है। आपसे अगर मैं बोलूं किसी बिजनेस में दो साल के लिए पैसा लगाना है तो आप नहीं लगाओगे, लेकिन आपसे बोलूं कि दस साल में वो बिजनेस अच्छा चलेगा, आप कहोगे यस, अगर अच्छे लोग बैठे हैं दस साल में अच्छा होगा। और फंड मैनेजर का काम क्या होता है? फंड मैनेजर हमारे लिए अच्छा स्टॉक चुनता है, अच्छे बिजनेस को चुनता है। सो, अगर Mutual Fund के जरिए आप इसको करते हैं तो आपके बच्चों के लिए ज़्यादा पैसा हो सकता है। और कोई भी इन्वेस्टमेंट को रिटर्न के बेसिस पे कंपेयर खाली नहीं कर सकते, उपयोगिता के बेसिस पे करेंगे। और जब उपयोगिता की बात आती है तो आपका हित जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ आप ही हैंडल कर सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। क्योंकि जैसे ही आपके नेचर के हिसाब से मैं जाऊं कि मुझे तो गारंटी वाला पेंशन प्लान लेना है, तो मान के चलिए कि सौ में से निन्यानवे बंदों को जो गारंटी वाला पेंशन प्लान लेंगे उनको लास्ट में या तो बच्चों पे अच्छा संस्कार दिया हो तो बच सकते हैं, या तो बच्चों के पसंद की दाल पसंद कर लीजिए, उनका खाना पीना उनकी मर्जी को पूरी तरह से अपना लें, या फिर ओल्ड एज होम देख लें। कारण क्या है? गारंटी इस बात की है हर एक प्रोडक्ट में कि आपको अल्टीमेटली नुकसान होगा। अगर आपको लगता है कि आप जिंदगी भर पैसा लुटाते रहें, सेविंग को बर्बाद करते रहें, इन्फ्लेशन से कम रिटर्न लेके चलेगा, क्यों? माता पिता से अगर आपको इनहेरिटेंस में मिल जा रहा है, पूरी जिंदगी की पेंशन मिल जा रही, चलेगी वो चीज़। अगर नहीं चल रही है तो कंपेयर कर लीजिए। ये वीडियो में सारी चीज़ें एक्सेल बेस्ड हैं, आप खुद भी इस कैलकुलेशन को कर सकते हैं, अपनी अपनी एक्सेल बना के कर सकते हैं। लेकिन अगर पिछले दस सालों से आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपकी इन्वेस्टमेंट से आपकी जिम्मेदारियां पूरी होनी चाहिए, किसी और का घर चले ना चले वो आपका मुद्दा पहला नहीं है। पहला मुद्दा है आपका घर चलना चाहिए, आपका रिटायरमेंट अच्छा होना चाहिए। आप ही सोचिए रिटायरमेंट के बाद कितनी उम्र तक का पैसा आपको चाहिए कि आप घर चला सके, क्योंकि हर चीज में महंगाई का इंपॉर्टेंस है। महंगाई से आपके घर के खर्चे बढ़ेंगे। You need to decide what to do. अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं और आपको लगा कि इसके अंदर आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं पता थी, इसका मतलब आपको नॉलेज लेने की ज़रूरत है और फाइनेंशियल एजुकेशन के बिना इन्वेस्टमेंट सही नहीं हो सकता। आपके लिए कौन इंटरेस्टेड? क्या insurance वाले बताएंगे उनका बिजनेस कट रहा है, क्यों बताएंगे? क्या Mutual Fund वाले बताएंगे उनको इतना पैसा आप देने वाले हो?
इसी में अगर फ़र्क मैं बताऊं तो आप देख लीजिए चौदह लाख से ऊपर का फ़र्क है। कौन आपको बताने वाला है? इसकी जिम्मेदारी, पैसा संभालने की जिम्मेदारी आपको ही लेनी पड़ेगी। और आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र बनना चाहें तो इसकी शुरुआत कर सकते हो आप MONEY IQ CLASS के साथ। तीन दिन का सेशन है, ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक, शाम को साढ़े सात बजे। इन तीन दिनों में डिस्कस करता हूं कि आपके डूज एंड डोंट्स क्या हैं इन्वेस्टमेंट्स के, आपको अमीर बनना है, अगर middle class में ही अमीर बनना है, फाइनेंशियली सक्सेसफुल होना है तो क्या-क्या करना पड़ेगा, ऐसे कौन से ऑप्शंस हैं जिसमें किसी का टारगेट नहीं है लेकिन आपका मकसद पूरा हो सकता है। कम पैसे हो तो भी आप पाँच से सात साल में फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं और पाँच से सात साल में आप इंप्लीमेंट कैसे करें अपनी लाइफ में, ये भी डिस्कस करूंगा सेशन में। सत्रह साल के एक्सपीरियंस के साथ तीन दिन का सेशन जस्ट टू हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ में। अगर आपके पास समय की कमी हो तो आप ले सकते हैं इसी का रिकॉर्डेड वर्जन, साथ में मिलेगी मेरी ई बुक और लाइव सेशन का इन्विटेशन भी। ये तीनों चीज़ें आपको मिलती हैं फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन में। Links are in the description.